Brought to you by Infinix.
आज पगली उदास है, इसके इन्फिनिक्स स्मार्टफोन्स की सेल मिस हो गई ना। अरे पगली टेंशन मत ले, इन्फिनिक्स स्मार्टफोन्स पे आ रही है सेल फिर एक बार। पगली सेल अभी बाकी है।
आज आपके हिस्से है तीन किताबों की सलाह। पहली किताब मशहूर ऑथर Amish की रामचंद्र सीरीज की चौथी किताब WAR OF LANKA। हम जानते हैं कि Amish शिवा ट्रिलजी लिखकर मशहूर हुए और उसके बाद से ये उनकी दूसरी सीरीज चल रही है, जिसमें सबसे पहले उन्होंने साइन ऑफ इक्ष्वाकु में बात की दशरथ के पूरे वंश की, अयोध्या के साम्राज्य की, राम और उनके भाइयों की अध्ययन की। आप कहेंगे राम कथा तो सबको पता है, हम कहेंगे कि Amish उसे नए ढंग से बता रहे हैं, नए ढंग से किरदारों को प्रस्तुत कर रहे हैं और जैसा शिवा ट्रिलजी में किया था बहुत अलग-अलग डॉट्स को जोड़ रहे हैं। दूसरी किताब थी वॉरियर ऑफ मिथिला, जिसमें उन्होंने सीता को मिथिला की प्रधानमंत्री और एक कमाल की योद्धा के तौर पर दिखाया। और यहीं पर वो प्रसंग आता है जब पहली बार रावण मिथिला पर हमला करता है और राम और सीता मिलकर उसको डिफेंड करते हैं और दिव्यास्त्रों का प्रयोग करते हैं, जिसके चलते उन्हें फिर वनवास की सज़ा भी, चूँकि इस तरीके के अस्त्रों का जो प्रयोग है वो ख़ास परिस्थितियों में आ, किया जा सकता था, तो वो सज़ा मिलती। तीसरी किताब थी आ, लंका, तीसरी किताब थी एनिमी ऑफ आर्यावर्त, जिसमें रावण की पूरी पृष्ठभूमि के बारे में पता चलता है। और अब ये चौथी किताब आई है, कमाल की किताब है। शुरुआत होती है इसकी वहीं से जहां पर पिछली किताब खत्म हुई थी, तीसरी की, सीता का हरण हुआ और उसके बाद फिर सीता अशोक वाटिका में है। उनका बहुत दिलचस्प संवाद होता है रावण और कुंभकर्ण के साथ। फिर सीता को रावण के अपनी माँ के साथ संबंधों के बारे में पता चलता है। ये संबंध दैहिक किस्म के नहीं थे, ये आत्मीय किस्म के संबंध थे। सीता की, सीता को जन्म देने वाली उनकी बायोलॉजिकल मदर, उनकी पूरी जो कहानी है, उनके बायोलॉजिकल मदर और फादर कौन थे और रावण का उनसे किस तरह का कनेक्शन था, फिर उनकी किस तरह से मृत्यु हुई, हत्या हुई, वो सब प्रसंग आते हैं। Amish का कहना है, इस बार guest in the news room में भी Amish ही हमारे मेहमान हैं, कि कई अलग-अलग रामायणों से उठाए गए प्रसंग और उसके बाद कल्पना के जरिए उनको जोड़ने का जतन। अब देखिए यहाँ पर WAR OF LANKA है तो राम सेतु बनेगा, लेकिन राम सेतु को बनाने, बनाने के लिए नल नील नहीं आते हैं। राम सेतु को बनाने के लिए और लंका के युद्ध में हिस्सा लेने के लिए इसमें दशरथ के जो दो पुत्र अयोध्या में रह गए थे, यानी कि भरत और शत्रुघ्न, वो भी आते हैं। शत्रुघ्न को कमाल का इंजीनियर बताया गया और किस तरीके से वो पुल बनाते हैं, किस तरीके से लंका पर हमले की दो तरह से, दो तरफ से कोशिश होती है, उसके बारे में विस्तार से बताया गया। हनुमान का क्या रोल है, विश्वामित्र का क्या रोल है, वशिष्ठ का क्या रोल है, इन सब के बारे में बहुत अद्भुत ढंग से वर्णन है। So this is my first recommendation.
दूसरी किताब हिंदी का एक नई धज का उपन्यास है जिसे Avinash Mishra ने लिखा है। War of Lanka को हार्पर कॉलिंस ने पब्लिश किया है और ये जो दूसरी किताब है वर्षावास, Avinash Mishra की लिखी किताब है, इसे हिंद युग ने पब्लिश किया है। इस किताब को लेकर मैंने कई विद्वानों से बात की खुद पढ़ने के अलावा, तो दो तरह की रिएक्शंस आ रही हैं। कई लोग कह रहे हैं कि ये, जिसमें मैं भी शामिल हूं, कि शिल्प के स्तर पर कहानी कैसे कही जाए, अलग-अलग किरदार जैसे आके अपना इकबालिया बयान दर्ज करा रहे हों, बहुत अच्छा प्रयोग है। पर कई लोग कह रहे हैं कि इस चक्कर में कथानक जटिल हो गया है। पर ये मुझे लगता है कि एक नई तरीके की किताब है, नया अटेम्प्ट है, इसलिए इसको ज़रूर पढ़ा जाना चाहिए। वर्षावास बहुत कमाल के राइटर हैं अविनाश, और मेरे इनसे व्यक्तिगत संबंध भी हैं। इन्होंने मुझे इंडिया टुडे की साहित्य वार्षिकी को एडिट करने में कई और नौजवान मित्रों के साथ मदद की थी। इससे पहले इनकी नए शेखर की जीवनी के नाम से भी एक किताब आ चुकी है, वो भी ज़रूर पढ़ी जानी चाहिए। वो वाणी प्रकाशन से है और ये हिंद युग्म से है। तीसरी किताब, और मैं पेपर आउट कर रहा हूं, इस पर अगला guest in the news room होगा। पिछले दिनों खबर आई थी कि किस तरीके से भारत के एक इलाके में बनने वाली दवाइयों के चलते बच्चे बीमार हुए, लोग बीमार हुए। उसके बाद उस फैक्ट्री पर कार्रवाई हुई हरियाणा के इलाके में, और नए सिरे से भारत में Drugs के Regulation पर, दवाइयों के बनने के तौर तरीके पर बात होने लगी। एक किताब है जो मुझे ध्यान है कि मैंने Neta nagri में शायद दो तीन बरस पहले रेकमेंड की होगी। आ, किताब का नाम था बॉटल ऑफ लाइज। ये कैथरीन इवान की Book थी और उसका जो सेंट्रल कैरेक्टर था वो भारत के एक व्यक्ति थे जिनका नाम दिनेश ठाकुर है। वो अभी हेल्थ एक्टिविस्ट हैं। उनको रैनबैक्सी विसल ब्लोअर भी कहा जाता है क्योंकि उन्होंने उस बड़ी कंपनी में जो तमाम गड़बड़ियां चल रही थी उसके बारे में भांडाफोड़ किया था। तो अब दिनेश ठाकुर और Prashant Reddy ने खुद ये किताब लिखी है जिसका शीर्षक है the truth pill, the myth of drug regulation in India. इसके बारे में, और किताब के पहले पन्ने से ही आपके भीतर एक डर, एक अंदेशा, एक चौकन्नापन आ जाता है, क्योंकि किताब शुरू में बताती है कि किस तरह से हिमाचल के एक इलाके में अचानक से बच्चे बीमार पड़ने लगते हैं और फिर उनकी किडनी फेल होने लगती है। जब इसकी हाई प्रोफाइल जांच की जाती है तो पता चलता है उन सब बच्चों को एक खास किस्म का कफ सिरप दिया गया था क्योंकि उनको बुखार था और थोड़ा खांसी जुकाम के भी लक्षण थे। जब उस फैक्ट्री में जाया जाता है तो पता चलता है कि उस कफ सिरप में उस दवाई को, उस केमिकल को इस्तेमाल किया जा रहा था जो 1936 में ही पूरी दुनिया में प्रतिबंधित था। ये हाल है हमारे देश में दवाइयों के बनने का। अलग-अलग पहलू दवाइयों के बनने से जुड़े, उनके कारोबार से जुड़े, उनके एक्सपोर्ट से, उनके इंपोर्ट से जुड़े हुए और पॉलिसी के लेवल पर क्या-क्या दिक्कतें हैं उसके बारे में इस किताब में बात की गई है। अभी मैंने पूरी नहीं पढ़ी है, पर चूंकि मैं दिनेश ठाकुर के काम से, उनके एक्टिविज्म से वाकिफ़ हूँ, उनके प्रयासों से वाकिफ़ हूँ, इसलिए इस किताब को, और चूंकि मैंने बॉटल ऑफ लाइज पढ़ी है तो इस किताब को पढ़ने का मेरा इरादा है और वो अगले हफ्ते, यानी इस हफ्ते आप Amish से मिलेंगे, उसके अगले हफ्ते दिनेश ठाकुर से मिलेंगे।
ये तीन किताबें हैं। आज का नेता नगरी यहीं समाप्त होता है। आप में से कुछ दोस्त मुस्कुरा सकते हैं कि नेता नगरी अपनी पुरानी धज में वापस आ गया। इस बार वर्णन के दौरान, चर्चाओं के दौरान समय का प्रतिबंध नहीं लगा। आप में से कुछ अभी भी नाराज़ होंगे सोशल मीडिया की वजहें लेकर और कमेंट बॉक्स में भी अपनी नाराज़गी दिखा रहे होंगे। पर याद रखिए, हम वर्तमान में जी रहे हैं और आज की तारीख में क्या कर रहे हैं, अपने अतीत से सबक लेकर। ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि भविष्य संभावनाओं से भरा है और उसमें निरंतर बेहतर करने की ज़रूरत है। और मुझे पूरी उम्मीद है कि आज आप भी जो इंसान हैं कल उससे बेहतर होंगे। हम सब की लगातार यही कोशिश रहती है, तो कोशिशें नहीं रुकनी चाहिए, स्वीकारोक्तियां बनी रहनी चाहिए। अगर हमें आलोचना का हक है तो आपको भी बना रहना चाहिए, ताकि हम लगातार अपने आप को मांझते रहें। खूब ख्याल रखिए अपना, संवाद चलता रहेगा, न दैन्यम न च पलायनम। शुक्रिया।